नमस्कार दोस्तो जैहिंद दोस्तो रिसेंटली प्रधान मंत्री मूदी अपने तीन दिन की विदेश यातरा पर दो दिन के लिए फ्रांस गये जहाँ उन्हें फ्रांस के नेशनल डे पे गेस्ट आफ ओनर के तौर पे आमंतृत किया गया था और जहाँ उन्हें फ्रेंच प पूरे में इंडिया और फ्रांस के बीच 90,000 करोड रुपे की डिफेंस डील पे साइन हुआ जिसमें इंडिया 26 रफाल M फाइटर जेट्स और 3 स्कॉर्पियन क्लास सब्मरीन्स को परचेस करेगा दोस्तों इंडिया और फ्रांस के बीच हुआ ये अब तक का सबसे बड़ा दोस्तों इंडिया और फ्रांस के बीच 1998 से चली आ रही स्ट्राटेजिक पार्टनर्शिप के 25 साल पूरे हो चुके हैं जिसमें इंडिया और फ्रांस के बाइलेटरल रिलेशन्स में स्पेस और नुकलियर के साथ साथ डिफेंस कोपरेशन ने भी एक बेसिक पिलर की तरह क काम किया है मगर दोस्तों अगर आप 1998 से लेकर 2021 तक इंडिया और फ्रांस के बीच डिफेंस कोपरेशन के टाइम लाइन को देखो तो 1998 से लेकर 2012 तक कुछ ज्यादा खास नहीं किया गया सिवाए 2003 में मिराज 2000 फाइटर जेट्स खरीदने के और मिराज 2000 फाइटर जेट्स आ फ्रांस की डिफेंस पार्टनरशिप असल में 2015 से शुरू हुई है 2015 से हमारे और फ्रांस के बीच सही मायने में डिफेंस टेकनलोजी ट्रांसफर होने शुरू हुए हैं जिसमें हमने रफाल फाइटर जेट्स और स्कॉर्पियन क्लास सब्मरीन्स को अपने डिफेंस आर्स सबसे बड़ा डिफेंस सप्लायर है और आज की डेट में हम फ्रांस को एक डिफेंस पार्टनर के रूप में देखते हैं दोस्तों 14 जुलाई को फ्रांस के नैशनल डे जिसे बैस्टिल डे भी कहा जाता है इसके गेस्ट आफ ओनर के रूप में हमारे प्रधानमंत्री की यात अपना की मगर इस पार्टनर्शिप ने 2015 से जो मोमेंटम पकड़ा है इसने फ्रांस को रशिया के बाद दूसरा सबसे बड़ा आम सप्लायर बना दिया है प्रधानमंत्री की ये यात्रा आने वाले समय में डिफेंस, स्पेस और नुकलियर टेकनोलोजी के फिल्ड में कई अपरचुनिटीज पैदा करेंगी दोस्तो ध्यान देने वाली बात ये है कि आज की डेट में मोदी और मैकरॉन की लीडर्शिप में इंडिया और फ्रांस जिस स्ट्राटेजिक अटोनमी को फॉलो कर रहे हैं अपने से पहले के लीडर्स की तरह मोदी और मैकरॉन ने कोल् अभी हासिल की है दोस्तो आज से सतर साल पहले की तुलना में इंडिया और फ्रांस कलेक्टिव डिफेंस और सेक्योरिटी फ्रेम वर्क्स के मामले में ज्यादा इंटेग्रेटेड हैं और जिस तरह से किसी मिलिटरी अलाइन्स में शामिल होने से मोदी ने विरोध किया ठी ग्रूप को दुनिया में हो रहे जियो पॉलिटिकल चेंजस को देखते हुए अमेरिका और उसकी नेटो एलाइन्स पे ज्यादा रिलाय करना नहीं चाहिए दोस्तो हमने बहुत स्ट्रगल करते हुए अपनी एकॉनमी को आज जिस मुकाम पे पहुचाया है इससे हमने क्व ब्रिक्स, G20 और SCO में अपनी एक मजबूत जगय बनाई है और जिसकी वजह से आज हम UN Security Council में पर्मनेंट मेंबर्शिप को क्लेम करने की पूरी स्थिती में हैं दोस्तो फ्रांस ऐसा एकलौता देश है जो G7, UN Security Council, NATO और European Union का मेंबर है और फ्रांस ने हर टेबल पे UN Security Council में भारत की स्थाई सदस्यता की मांग को हमेशा समर्थन दिया है तो दोस्तो आई होप की इंडिया और फ्रांस जिस bilateral road map पे चल रहे हैं इन दा फ्यूचर इस strategic partnership का और भी विस्तार हो फाइनली इस 90,000 करोड रुपे की defense deal को लिकर comment section में आप भी अपने opinions share कीजिए I wish you all a very good health, जय हैंद